केंद्रे मंत्री प्रलाद जोशी इन दिनों अप्रे संसिदे शेत्र धारवार में चुनाव प्रचार में व्यस्थ हैं करनाटक के सेक्स स्कैंडल पर उन्होंने कहा कि अगर प्रजुवल रिवन्ना ने कुछ गलत किया है तो उन्हें सजा मिलनी चाहिए उनसे बात की हमारे स जो विखास हो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलप्मेंट हो रहा है और जो लोगों का जो गरीबी है वो गरीबी दूर करना आने वाले दिनों में क्योंकि एकानोमिकली इंडिया इस बिकम बहुत स्ट्रॉंग हो रहा है उसका जो फल है आम लोगों को मिलना तो उससे यह जो गरीब है देरे-देरे दूर होना चाहिए और यही हमारा जो बड़ा पिक्चर मोदी साब ने बता रहे है वही है सेंटर स्टेट इशू का जो बात चल रही है यहां स्टेट गवर्मेंट के रही है कि ड्राउट में नहीं मिला है और सेंटर के रहे हैं लॉंड ओडर इशू है देखो जहां तक रिलीफ है हम जब कॉंग्रेस के दस साल के सरकार में डेवलूशन आफ टैक्सिस में 60,000 क्रोर्स मिलता था आज 2,93 क्रोर्स मिल रहा है और ग्रैंटीनेड 40,000 मिलता था आज 2,53,000 मिल रहा है ज्यादा ये है या वो है और ये ड्राट का वगरा जो इससे पहले भी जब अबारा सरकार भी था मनमोन सिंग के दस पर के साल हम दस पर के पिरिएड में उस टैम भी डिले हुआ है इस बार डिले हुआ थोड़ा कुछ टेक्निकल कारण से तब तक कोड़ टाख गया। इसके लिए कोड जाने के कोई दरुड अमने से पहले कोड जाने से पहले हमने रिए कुछ की पीछ ठीक को दियूदी पर्मिशन ओक्तवर को दो कि प्रमेशन रीए एक ये टैट ये ये इलेक्शन आपका क्या राए है आप क्या कहना चाहता हूं तो जो नमक खाया है वो पानी पीना ही पड़ता है इसे ये किदर प्रावर्ब है जो भी किया है उनको सजा मिलना चाहिए अगर किया है तो तैंक यू सर